Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, यूपी स्टेट के second round counseling के लिए schedule जारी हो चुका है। इसके बाकी स्टेट से कुछ अलग रूल्स हैं, तो इस वीडियो में हम एक बार schedule के बारे में बात करेंगे। इसके साथ ही साथ यह भी चर्चा करेंगे कि इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या-क्या होते हैं counseling के लिए, कैसे ये अदर स्टेट से counseling के इसके अलग रूल हैं, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम इसके second round के schedule के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो इसमें second round में दोबारा से registration ओपन होते हैं, दोबारा से मेरिट लिस्ट जारी होती है और उसके बाद में चॉइस फिल करके अलॉटमेंट होता है। तो इसके जो न्यू registration है वो सेवनटीन्थ फरवरी 22 से स्टार्ट होकर के 21 फरवरी 22 तक क्लोज हो जाएँगे। इसमें registration के बाद डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है और registration के दूसरे ही दिन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना होता है। अगर कोई कैंडिडेट तय समय में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं करवा पाता है तो वो लास्ट डेट को registration सॉरी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवा सकता है registration की लास्ट डेट को। जैसे कि 21 को registration की लास्ट डेट है तो इसमें 22 को सभी कैंडिडेट जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं करवा पाए हैं वो 22 फरवरी को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। इसमें जो मेरिट लिस्ट पब्लिश होगी वो 22 फरवरी को पब्लिश हो जाएगी और इसमें जो ऑनलाइन चॉइस फिलिंग करना है और इसमें लॉक करना जरूरी होता है यूपी स्टेट में, वो फोर्थ मार्च से लेकर के सेवंथ मार्च 22 तक रहेगा। आपको चॉइस फिल करने के बाद में लॉक करना अनिवार्य है। इसके बाद में seat अलॉटमेंट का रिजल्ट आ जाएगा नाइन्थ मार्च, एट्थ या नाइन्थ मार्च 21 को। इसके बाद में आपने अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना है और admission फॉर्मेलिटीज पूरी करनी है, वो नाइन्थ से फोर्टीन्थ मार्च 22 तक करनी है। इसमें संडे और government हॉलीडे को क्लोज रहेगा। तो ये सारी इसमें schedule की जो है डेट्स हैं। अब हम इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में बात कर लेते हैं कि इसमें क्या-क्या इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। तो इसकी वेबसाइट पर भी इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दे रखे हैं, फिर भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूं। तो इसमें जिस, जिस कैंडिडेट ने first round में registration नहीं किया है वो second round में two thousand rupees registration charge deposit करके इसमें registration कर सकता है। इसमें second पॉइंट है कि first round के रजिस्टर्ड कैंडिडेट और दूसरे राउंड के रजिस्टर्ड कैंडिडेट दोनों को शामिल करके ऑल इंडिया रैंक तैयार की जाएगी second round के लिए। second round के अलॉटमेंट के लिए मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी, जिसमें दोनों राउंड्स के रजिस्टर्ड कैंडिडेट शामिल होंगे। जिसने first round में registration किया है वो भी इसमें शामिल होगा, second round में registration किया है वो भी शामिल होगा। इसी मेरिट लिस्ट के अकॉर्डिंग आगे अलॉटमेंट होगा। इसमें थर्ड पॉइंट है कि जिन कैंडिडेट ने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाया है, सिक्योरिटी डिपॉजिट का बैंक ड्राफ्ट जमा किया है नोडल सेंटर पर, वही कैंडिडेट इसमें जो अलॉटमेंट होगा उसके लिए एलिजिबल होंगे। मैं आपको यहाँ बता दूँ कि नोडल सेंटर उसी में लिखा आएगा, जब आप registration करेंगे वहीं आप पर आपको नोडल सेंटर चूज करना है। नोडल सेंटर जिस पर आप डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाएँगे और डीडी डिपॉजिट करेंगे, वो नोडल सेंटर आपको registration के टाइम में ही चूज करना होगा। तो इसमें अगर आप private medical college में admission लेना चाह रहे हैं तो दो लाख का डीडी डिपॉजिट करना होगा, government की कंडीशन में थर्टी थाउजेंड का और bds की कंडीशन में वन लाख रुपए का डीडी आपको डिपॉजिट करना होगा इसमें। इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट इसमें ऐसे है कि जिन कैंडिडेट्स ने first round में registration तो कर दिया है लेकिन डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई नहीं करवा पाए हैं, तो वो इस राउंड में डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवा सकते हैं। यानी कि 22 फरवरी को वो शामिल होके जो नोडल सेंटर उन्होंने फर्स्ट registration के टाइम में दिया था उसी पर उपस्थित होके वो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। ऐसे कैंडिडेट, नेक्स्ट पॉइंट है कि ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने first round के दौरान डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवा लिए थे लेकिन वो उनके कोई डॉक्यूमेंट्स में कमी रह गई थी या फिर कोई रिजर्वेशन के कारण कोई कमी रह गई थी, तो वो पुनः डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवा सकते हैं अपनी उस कमी को पूरा करके। नेक्स्ट पॉइंट है ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने first round counseling में registration तो किया था आ, तो उनको second round में registration करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट राउंड ये, नेक्स्ट पॉइंट ये है कि जिन कैंडिडेट ने first round counseling में कोई seat जिनको अलॉट नहीं हुई थी वो second round counseling के लिए एलिजिबल हैं। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने first round counseling के दौरान registration करवाया था किंतु जो सिक्योरिटी मनी है वो डिपॉजिट नहीं की थी, तो वो अपने सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करके counseling में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट इसमें ऐसे है कि ऐसे कैंडिडेट जिनको first round counseling में seat अलॉट हो गई है और उस अलॉटेड seat पर उसने admission नहीं लिया है तो उनकी जो सिक्योरिटी मनी है वो फॉरफिट हो गई थी उस समय, तो ऐसे कैंडिडेट दोबारा से सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करके counseling में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सिक्योरिटी मनी का अमाउंट मैंने आपको बता दिया है।
नेक्स्ट पॉइंट ये है कि second round counseling में जो seat अलॉट होगी वो मेरिट के आधार पर होगी, ये सब हम इस बात को जानते हैं। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि चॉइस लॉकिंग और लॉगिन पासवर्ड एक ही है। चॉइस लॉकिंग के लिए लॉगिन पासवर्ड का ही यूज करें। अभी आप यहाँ पर अगर पासवर्ड भूल जाते हैं तो फॉरगेट पासवर्ड भी कर सकते हैं, आपके मोबाइल पर पासवर्ड आ जाएगा इसमें। नेक्स्ट पॉइंट यह है कि चॉइस फिलिंग के बाद में उसको लॉक करना जरूरी है। चॉइस लॉक अगर आप नहीं करेंगे तो आप counseling से बाहर हो जाएंगे, यानी कि आपको अलॉटमेंट नहीं होगा अगर आप second round में भी चॉइस फिल करके उसको लॉक नहीं करते हैं तो। नेक्स्ट पॉइंट यह है कि first round counseling में जिन कैंडिडेट ने admission लिया है, उनको admission ले लिया है, उनको चॉइस फिल करने की जरूरत नहीं है। यदि कि वो आगे अपग्रेड नहीं करना चाहते हैं, पुरानी seat पर ही रहना चाहते हैं, तो उनको दोबारा से चॉइस फिल करने की जरूरत नहीं है। कहने का मतलब कि ऐसे कैंडिडेट जिनको first round में seat अलॉट हो गई है, उसी seat पर वो mbbs करना चाहते हैं, आगे कोई अपग्रेड नहीं करवाना चाहते हैं, तो उनको चॉइस फिल करने की जरूरत नहीं है, उनके first round वाली seat ही यहाँ रिटेन रहेगी। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि अगर किसी कैंडिडेट को नया कॉलेज अलॉट हो जाता है तो जो पहले वाला first round में अलॉटेड कॉलेज है वो अपने आप ही कैंसिल हो जाएगा, यानी कि उस पर उसका कोई अधिकार नहीं होगा, उसको नए अलॉटेड कॉलेज में रिपोर्ट करना होगा। नेक्स्ट ये है, नेक्स्ट पॉइंट ये है कि यदि विकल्पों में पुराना आवंटित कॉलेज भरा गया है, मतलब कहने का मतलब ये है कि आप दोबारा से चॉइस फिल कर रहे हैं, उसमें आपको first round में जो कॉलेज अलॉट हुआ है वही कॉलेज आप चॉइस फिलिंग के दौरान दोबारा फिल कर रहे हैं और वो कॉलेज आपको फिर से अलॉट हो जाता है, यानी कि एक बार first round में अलॉट हो गया, फिर आपने चॉइस फिल में वही कॉलेज डाल दिया और फिर second round में वही कॉलेज अलॉट हो गया, तो फिर नोडल सेंटर पर जाकर आपको पूरी admission फॉर्मेलिटीज दोबारा से करनी होगी। अगर आप दोबारा से नहीं करेंगे तो वो आपका उस seat पर admission कैंसिल हो जाएगा, पहले वाला भी नहीं रहेगा और अब वाला भी कैंसिल हो जाएगा, mop up राउंड में ये seat चली जाएगी। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आपको first round में seat मिली है तो उस कॉलेज को second round में के चॉइस फिलिंग के दौरान आपको फिल नहीं करना है। नेक्स्ट पॉइंट इसमें है कि second round counseling में जो private कॉलेजेज हैं, जो माइनॉरिटी कॉलेज हैं, उनकी अगर सीटें वैकेंट रह जाती हैं तो वो फिर जनरल कैटेगरी में भरी जाएंगी। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि second round counseling के अलॉटमेंट के पश्चात राजकीय medical college यानी government कॉलेज में और निजी क्षेत्र के medical college में अगर आपको कॉलेज अलॉट हुई है तो नोडल सेंटर पर पहले जाना होगा, वहाँ पर admission प्रक्रिया पूरी करनी होगी, उसके पश्चात ही आप कॉलेज में रिपोर्ट करके बाकी आप जो आपका हॉस्टल fees है, अदर fees है, मेस fees है, वो डिपॉजिट करेंगे। इसमें आगे नेक्स्ट में ऐसे लिखा कि ऐसे अभ्यर्थी जिनको first round में counseling में seat पर admission ले लिया है, अपग्रेड नहीं करना चाहते तो second round में चॉइस फिल करने की आवश्यकता नहीं है। अगर कोई अपग्रेड नहीं करना चाहते, first round में seat अलॉट होगी उसी पे रहना चाहते हैं तो उनको चॉइस फिल करने की आवश्यकता नहीं है second round में। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि जो अलॉटेड कैंडिडेट हैं जिनको seat अलॉट हो गई है, कहीं भी अलॉट हुई है, जैसे government में अलॉट हुई है या फिर ये private में अलॉट हुई है, तो वो medical बोर्ड से medical करवाना उनके लिए अनिवार्य है। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि जो शैक्षणिक सत्र है वो 14 फरवरी 22 से स्टार्ट हो चुका है। ये इसमें ऑलरेडी एनएमसी ने भी दे दिया है और स्टेट्स भी ये दे रहे हैं कि ये 14 फरवरी से स्टार्ट हो चुका है। मैंने इसके बारे में ऑलरेडी वीडियो भी बना दिया था कि अभी second round counseling के बाद ही प्रॉपर ये स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट है कि जो second round counseling है उसके बाद अगर second round में आपने ज्वाइन कर लिया तो उसके बाद आप seat को नहीं छोड़ सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट ये है कि आपको अगर private medical college या डेंटल कॉलेज अलॉट होते हैं तो आप वहां उनके बारे में पूरी जानकारी ले लें, उसके बाद ही admission लें उसमें। ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने हाई स्कूल या फिर इंटरमीडिएट दोनों में से कोई एक परीक्षा Uttar Pradesh से कर रखी है और मूल निवास प्रमाण पत्र उनके पास है तो ये 1 अप्रैल 2021 के बाद ही बना हुआ अनिवार्य है इसमें। इसके बाद में ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने हाई स्कूल और इंटरमीडिएट दोनों परीक्षाएं Uttar Pradesh के बाहर से पास कर रखी है तो उनको डोमिसाइल की जरूरत होगी, यानी कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट की जरूरत होगी। ईडब्ल्यूएस का जो सर्टिफिकेट है फर्स्ट अप्रैल 21 या उसके बाद में बना हुआ होना चाहिए। तो ये कंडीशन है कुछ Uttar Pradesh के counseling के बारे में, क्योंकि उसका ये Uttar Pradesh स्टेट का जो counseling रूल है अदर स्टेट से कुछ अलग होता है। तो ये सारी जानकारी मैंने आपको बता दी है, ये वेबसाइट पर भी अवेलेबल है, तो आप इनको चेक कर सकते हैं। और अगर Uttar Pradesh में आप admission लेना चाहते हैं तो इसमें आप admission ले सकते हैं। बाकी जानकारी के लिए हम आपसे फिर मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।